नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस YouTube channel में जिसका नाम है अध्यापक शिक्षा। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं एकल संक्रमणीय अनुपातिक प्रणाली की, जिसमें राष्ट्रपति का चुनाव होता है। ठीक है, राष्ट्रपति का चुनाव जो है अनुच्छेद चौवन के अंतर्गत आता है, ठीक है, जो कि भाग पाँच के अंदर है। अगर हम राष्ट्रपति के चुनाव की बात करें तो राष्ट्रपति का चुनाव जो है वो एकल संक्रमणीय अनुपातिक प्रणाली द्वारा किया जाता है। ठीक है, एकल संक्रमणीय अनुपातिक प्रणाली का क्या मतलब है? एकल संक्रमणीय अनुपातिक प्रणाली का मतलब होता है कि कोई भी व्यक्ति जो है, जो जितने व्यक्ति चुनाव में खड़े होते हैं उसी के अनुसार ही हर व्यक्ति को वोट डालने का अधिकार होता है और वो व्यक्ति जो है उतने ही वोट डालेगा जितने चुनाव में बंदे खड़े हैं। ठीक है, देख लेते हैं राष्ट्रपति का चुनाव किस तरीके से होता है। ठीक है, राष्ट्रपति का चुनाव जो है वो अप्रत्यक्ष तरीके से होता है। ठीक है, राष्ट्रपति जो है क्योंकि वो डायरेक्ट जो जनता है वो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेती है। इसमें जि, जिन व्यक्तियों को हमने चुन के संसद में भेजा है या विधानसभा में भेजा है, ठीक है, वही व्यक्ति जो है जीते हुए सदस्य जो है वही जो है वो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं। ठीक है, जिसमें एमपी एमएलए सारे आ जाते हैं और विधानमंडल जो है वो आ जाता है अट्ठाईस राज्यों का। इसके अलावा तीन हमारे संघ शासित क्षेत्र जिसमें दिल्ली, लद्दाख और पुदुचेरी, ये तीन राज्य जो है जहाँ पे विधानसभा है वो शामिल हो जाती है। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि Lok Sabha और Rajya Sabha, जैसे ये हो गई हमारी Lok Sabha और Rajya Sabha, ये चुनाव में भाग लेते हैं। ठीक है, इसे हम बोलते हैं संसद। क्या बोलते हैं? संसद। ठीक है, यानी पूरी जो संसद है वो चुनाव में भाग लेती है सिवाय कुछ लोगों के। अब वो कुछ लोग कौन हैं? कुछ लोगों में Rajya Sabha के बारह मनोनीत सदस्य, ठीक है, और एंग्लो इंडियन के दो मनोनीत सदस्य जो कि Lok Sabha में बैठते हैं। ये जो है क्योंकि राष्ट्रपति जो है वो इनको मनोनीत करता है, इस कारण से इन लोगों को राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेने नहीं दिया जाता।
ठीक है, ये बारह मनोनीत सदस्य कौन होते हैं? बारह मनोनीत सदस्य ये वही होते हैं जो राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं, जो कि किसी विज्ञान, कला या साहित्य में अच्छे होते हैं। ठीक है, और ये एंग्लो इंडियन जो है वो, ठीक है, Lok Sabha में। तो 545 जो है लगभग 545 जो है वो Lok Sabha में रहते हैं और 245 जो सदस्य हैं वो Rajya Sabha में बैठते हैं। ठीक है, तो 545 और 245 हो गए 790 सदस्य इधर भाग लेते हैं, ठीक है, संसद से। अब ये हो गई विधानसभा हमारी। विधानसभा में 28 राज्य हैं। ठीक है, 28 राज्यों के जितने भी विधानसभा के सदस्य जीते हुए होते हैं वो इसमें हिस्सा लेते हैं। इसके अलावा विधान परिषद हो गई है। विधान परिषद जो है वो सिर्फ केवल छः ही राज्यों में है, तो इस वजह से विधान परिषद को इसमें हिस्सा लेने नहीं दिया जाता है। ठीक है, विधान परिषद में जो हमारे तीन यूनियन टेरिटरी आती हैं, संघ शासित क्षेत्र, ठीक है, जिसमें दिल्ली, लद्दाख और पुदुचेरी, ये तीन शामिल हैं, इनको भाग लेने दिया जाता है। ठीक है, अब इसमें बात करते हैं कि वह पद जो कार्यपालिका और विधायिका दोनों का निर्वहन करता है वो कौन कहलाता है? वो कहलाते हैं मंत्री। तो यानी जितने भी मंत्रीगण हैं, ठीक है, मंत्री परिषद के, संसद के, वह सभी इसमें हिस्सा ले सकते हैं। Lok Sabha तथा Rajya Sabha में मनोनीत सदस्य राष्ट्रपति के चुनाव में हिस्सा नहीं ले सकते हैं। ठीक है, अब Lok Sabha, Rajya Sabha तथा विधानसभा के केवल निर्वाचित सदस्य ही राष्ट्रपति के चुनाव में हिस्सा ले सकते हैं, यानी जो जीते हुए सदस्य हैं सिर्फ वही इसमें हिस्सा ले पाएंगे। इसके बाद अगर हम बात करें तो भारत में अब तक एंग्लो इंडियन की व्यवस्था को ख़त्म कर दिया गया है वर्तमान समय में। अब एंग्लो इंडियन जो है वो यहाँ पे नहीं छाटे जाते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें कि एक एमएलए की वोटिंग कैपेसिटी किस हिसाब से जानी जाती है, क्योंकि हर एमएलए की जो वोटिंग है वो अलग-अलग होती है। ठीक है, मान लीजिए कि यूपी में, उत्तर प्रदेश में 80 एमएलए हैं। कितने हैं? 80 एमएलए हैं। अब जो जीते हैं, जो चुनाव जीत चुके हैं, ठीक है। अब मान लीजिए कि एक एमएलए जाता है वोटिंग करने के लिए, तो इसके वोटों की संख्या की गणना कैसे की जाती है? तो यहाँ आएगा राज्य की, राज्य की जनसंख्या, राज्य की जनसंख्या बटे में उस राज्य में टोटल एमएलए की संख्या इनटू वन थाउज़ेंड। ठीक है, तो इस तरीके से एक राज्य की जो एमएलए है, ठीक है, यहाँ लिख देते हैं एमएलए, ठीक है, तो एक एमएलए जो है उसकी पावर या उसकी वोटिंग कैपेसिटी हमें पता चल जाती है कि एक एमएलए की वोटिंग की ताकत जो है वो कितनी है। तो इस तरीके से हर प्रत्येक राज्य, जितने भी राज्य हैं भारत में, वहाँ के हर एमएलए की जो पावर है, हर राज्य के एमएलए की जो पावर है वो अलग-अलग मापी जाती है। ठीक है, ये तो हो गया एमएलए। अब हम देखते हैं एमपी की पावर। एमपी की पावर किस तरीके से नापी जाती है दोस्तों? तो एमपी की एक एमपी, एक एमपी बराबर होता है टोटल एमएलए का वोट, टोटल एमएलए का वोट, ठीक है, बटे में टोटल नंबर ऑफ एमपी। ठीक है, तो एक एमपी की जो पावर है वो शामिल हो जाती है, हमें पता चल जाता है। तो मान लीजिए कि जैसे एक एमपी बराबर टोटल एमएलए का वोट जो है पाँच लाख उनचास हज़ार चार सौ पैंतालीस है, तो पाँच सौ पैंतालीस जो एमएलए हैं हमारे, प्लस में two forty five member of parliament के जो लोग हैं, ठीक है, ये member of parliament sorry Lok Sabha और Rajya Sabha के सदस्य की संख्या है। ठीक है, तो हमारे एक एमपी की वैल्यू जो है वो छः सौ पंचानवे लगभग के करीबन आ जाती है। ठीक है, तो छः सौ पंचानवे मान लीजिए छः सौ पंचानवे ये हो गया। ठीक है, तो छः सौ पंचानवे सिक्स नाइन्टी फाइव इंटू सात सौ नब्बे एम एल ए हैं। ठीक है, तो टोटल एमपी टोटल एमपी की जो संख्या आ जाती है पाँच लाख उनचास हज़ार चार सौ पैंतालीस, ये भी लगभग है। यानी एक तरीके से एक एमपी की जो वैल्यू है वो बराबर होती है एमएलए की वोट के बराबर होती है। ठीक है, अब मान लीजिए कि वर्तमान समय में, वर्तमान समय में जो हमारी जनसंख्या है, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा हो चुकी है, लेकिन जो हमारा जो चुनाव की प्रक्रिया है, जो जो एमपी एमएलए की संख्या है, ठीक है, Lok Sabha और Rajya Sabha के सदस्यों की जो संख्या है वो 1971 की जनगणना के आधार पर हो रही है। ठीक है, 1971 की जनगणना के आधार पर इस वजह से हो रही है क्योंकि हमारे पास अगर हम वर्तमान समय की जनगणना के हिसाब से अगर हम काम करेंगे तो सदस्यों की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, और सदस्यों की संख्या जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी तो जो संसद है वहाँ पे इतने लोगों के रुकने की व्यवस्था नहीं है, बैठने की व्यवस्था नहीं है, जिस वजह से ये अपडेट नहीं हो पाया है। अब जो है नई Parliament जो बन रही है, नई संसद जो बन रही है, वो 2026 में चेंज होने वाली है जनसंख्या। ठीक है, तो वो जब जनसंख्या अपडेट होगी, जनगणना 2001 के अनुसार अपडेट की जाएगी। ठीक है, तो इस वजह से जो नई संसद है उसका निर्माण तेज़ी में किया जा रहा है। अब देख लेते हैं कोका की बात कर लेते हैं हम, क्योंकि पकानी हो गया है हमारा। ठीक है, बावन तिरपन चौवन अनुच्छेद हो गया है। ठीक है, कोका में देखें, कोका में क्या है, पचपन और छप्पन अनुच्छेद। ठीक है, पचपन अनुच्छेद में ये बोलता है कोटा की बात करता है। कोटा क्या होता है? कोटा एक प्रकार का एक निश्चित आंकड़ा होता है कि इतना आपको लाना ही लाना है वोट। ठीक है, तो कोटा बराबर है यहाँ पे टोटल वोट, टोटल वोट बटे में उम्मीदवार, उम्मीदवार प्लस वन और प्लस वन। ठीक है, तो ये हमारा कोटा होता है कि कोई भी राष्ट्रपति जो है वो उसको इतना कम से कम वोट लाना अनिवार्य है। ठीक है, कोटे के अंदर क्या होता है कि अगर कोई राष्ट्रपति कम वोट लाया है, ठीक है, लेकिन फिर भी वो जीता हुआ ही माना जाता है क्योंकि बाकियों से आगे चल रहा है। ठीक है, कम वोट लाया है तो भी उसको जो है उसके पद पे रहने या ना रहने की जो व्यवस्था है वो उसे हटाया जा सकता है। ठीक है, यानी उसका जो चुनाव है उसको दोबारा से किया जा सकता है अगर उसको कोटे से कम वोट मिला है तो। ठीक है, अनुच्छेद छप्पन कहता है कार्यकाल।
कार्यकाल, अगर हम कार्यकाल देखें तो राष्ट्रपति का जो कार्यकाल है वो पाँच वर्ष का होता है, ठीक है। इसके अलावा महाभियोग लगने पर, त्याग पत्र देने पर या मृत्यु हो जाने पर राष्ट्रपति का पद अगर खाली है तो छः महीने के भीतर उसका ELECTION होना चाहिए और उसका भी कार्यकाल जो है वो पाँच वर्ष के अंदर, पाँच वर्ष का ही होगा अगर कोई नया राष्ट्रपति चुन के आया है तो, ठीक है। वरना जो है उपराष्ट्रपति जो है वो राष्ट्रपति का पदभार संभालेगा जब तक राष्ट्रपति नहीं है, ठीक है। अगले अनुच्छेद पे आते हैं, हमारा अनुच्छेद संतावन और अंठावन। संतावन अंठावन कहता है दुयो, ठीक है, क्या कहता है? दुयो, ठीक है। दो से है फिफ्टी सेवन अनुच्छेद और ये है फिफ्टी एट अनुच्छेद, ठीक है। फिफ्टी सेवन ये बोलता है दोबारा चुनाव, ठीक है। अंठावन अनुच्छेद ये बोलता है योग्यता, ठीक है। हम इसके दोबारा चुनाव की बात करें, दोबारा चुनाव क्या होता है? तो राष्ट्रपति जो है, राष्ट्रपति जो है वो दोबारा चुनाव में खड़ा हो सकता है, कितनी बार भी खड़ा हो सकता है, ठीक है। अनुच्छेद संतावन ये कहता है कि राष्ट्रपति जो है अगर वो एक बार जीत चुका है तो वो दोबारा भी चुनाव में खड़ा हो सकता है अगले ELECTION में, ठीक है। और ऐसा हुआ था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के समय पे, ठीक है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है, राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद के समय पे हुआ था। अगर हम बात करें इसके अलावा अनुच्छेद अंठावन की, अनुच्छेद अंठावन में योग्यता की बात करता है। योग्यता उसकी बहुत सारी योग्यताएँ होनी चाहिए, ठीक है। योग्यता पूरा टॉपिक ले लेते हैं, ठीक है। अनुच्छेद अंठावन हमारा योग्यता के बारे में है, जिसमें कहता है कि व्यक्ति जो है वो भारत का नागरिक हो, भारत का नागरिक हो, ठीक है। अगर कोई भी राष्ट्रपति के चुनाव में अगर खड़ा हो रहा है तो भारत का नागरिक होना चाहिए। उम्र होनी चाहिए कम से कम पैंतीस वर्ष, ठीक है। पागल या दिवालिया ना हो, पागल या दिवालिया नहीं होना चाहिए। ठीक है, इसके अलावा Lok Sabha का सदस्य की योग्यता रखता हो, योग्यता रखता हो। ठीक है, इसके अलावा इसके अलावा भी कुछ चीज़ें हैं, इसके अलावा देख लेते हैं और क्या है। इसके अलावा क्या है कि उसको कम से कम पंद्रह हज़ार सिक्योरिटी देनी पड़ेगी, सिक्योरिटी देनी पड़ेगी। और वो जो सिक्योरिटी जो है वो आपको वापस मिल सकती है, लेकिन वो तभी आप वापस मिलेगी जब एक बटे छः परसेंट से ज़्यादा वोट लाया हो आपने। अगर एक एक बटे छः परसेंट से कम अगर वोट लाया है, एक बटे छः अगर वोट मिला है आपको, ठीक है, तो आपका जो ज़मानत है वो जब्त हो जाएगा। अगर एक बटे छः से ज़्यादा वोट मिला है तभी आपको ये सिक्योरिटी वापस करी जाती है। ठीक है, इसके अलावा इसके चुनाव में खड़ा होने के लिए कम से कम पचास प्रस्तावक होने चाहिए। ठीक है, प्रस्तावक का मतलब होता है कि वो सजेस्ट करे कि भाई इनको राष्ट्रपति बनाना चाहिए। ठीक है, इसके अलावा पचास अनुमोदक होने चाहिए। अनुमोदक, ठीक है, अनुमोदक का मतलब होता है कि वो सजेस्ट करे कि हाँ आपके राष्ट्रपति बनने की जो प्रक्रिया है वो सही है, ठीक है, आप राष्ट्रपति बनने के काबिल हैं। ठीक है, पचास प्रस्तावक होने चाहिए कि भाई इनको भी चुनाव में खड़ा होने दो, और पचास अनुमोदक होने चाहिए कि भाई ये राष्ट्रपति बनने की योग्यता रखते हैं। ठीक है, तो ये हो गई राष्ट्रपति की योग्यता। ठीक है, अगले अनुच्छेद की ओर बढ़ते हैं। अगला अनुच्छेद है हमारा अनुच्छेद उनसठ। ठीक है, अनुच्छेद उनसठ देखते हैं। अनुच्छेद उनसठ क्या कहता है? अनुच्छेद दशम से हमारा अगला दशम दशम, ठीक है, द से है फिफ्टी नाइन, सिक्सटी और सिक्सटी वन। ठीक है, द से है दशा, दशा या शर्त।
श से है शपथ, शपथ शपथ। अनुच्छेद इकसठ बोलता है महाभियोग, महाभियोग, ठीक है। तो यानी दशा, कुछ दशाएँ हैं जो कि ये चीज़ें जो हैं वो राष्ट्रपति के चुनाव में खड़े होने के लिए नहीं होनी चाहिए। पहली दशा क्या है कि वो पागल ना हो, पागल ना हो, दिवालिया ना हो। क्या ना हो? दिवालिया, ठीक है। इसके अलावा वो किसी लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए। किसके पद पर? लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए। लाभ के पद पर होने का क्या मतलब है कि कोई भी सरकारी नौकरी जो है वो लाभ का पद कहलाती है, ठीक है। लेकिन अगर आप राष्ट्रपति हैं, उपराष्ट्रपति हैं, कोई मेंबर ऑफ Parliament के सदस्य हैं, Lok Sabha के सदस्य हैं, Rajya Sabha के सदस्य हैं, तो ऐसी जो सदस्यता है वो जनता के सेवक कहलाते हैं, ठीक है। कि जितने भी मिनिस्टर वगैरह हैं वह जनता के सेवक हैं, वो कोई लाभ का पद नहीं ले रखे, ठीक है। तो इस वजह से जो है वो चुनाव में खड़े हो सकते हैं बिना अपना पद छोड़े। लेकिन लाभ के पद पे अगर आप आ, क्या बोलते हैं किसी भी गवर्नमेंट जॉब के अंदर हैं तो आपको अपना पद छोड़ के फिर राष्ट्रपति राष्ट्रपति बनने के लिए शपथ लेनी पड़ेगी, ठीक है। इसके बाद श से बात करते हैं, श से है शपथ, ठीक है। ये राष्ट्रपति के शपथ की बात करता है क्योंकि हर व्यक्ति जो भी, चाहे प्रधानमंत्री हो, चाहे राष्ट्रपति हो, चाहे वो कोई भी और अन्य मंत्री हो, ठीक है, उसको अपने पद के लिए इस्तीफे मतलब जो है वो शपथ लेना पड़ता है। तो सबका शपथ अलग-अलग होता है, तो इस शपथ की चर्चा करी गई है, ठीक है। इसके बाद है महाभियोग, ठीक है। महाभियोग जो है वो किन किन कारणों से और कब लगाया जा सकता है, इसके बारे में हम बात करेंगे महाभियोग में, ठीक है। अनुच्छेद इकसठ कहता है महाभियोग लगाया जा सकता है, ठीक है। महाभियोग जो है वो अर्धदंडात्मक प्रक्रिया है, क्योंकि ये जो है, क्योंकि दंड देने का जो अधिकार है वो सुप्रीम कोर्ट को है भारत में, ठीक है। लेकिन यहाँ सुप्रीम कोर्ट दंड न दे के Lok Sabha या संसद एक तरीके से संसद दंड दे रही है, किसको? राष्ट्रपति को, ठीक है। तो इस तरीके से ये महाभियोग लगाया जाता है, इस वजह से ये अर्धदंडात्मक प्रक्रिया कहलाती है। महाभियोग जो है वो अमेरिका से लिया गया है। कहाँ से? अमेरिका से।
अमेरिका से लिया गया है। ठीक है, महाभियोग जो है वो किन कारणों से लगाया जा सकता है? महाभियोग लगाने के तीन कारण हो सकते हैं। पहला तो वो बंदा पागल हो गया हो, ठीक है, पागल होने का क्या मतलब है? पागल हो गया हो, पागल होने का मतलब ये है कि वो फालतू के काम कर रहा हो, जो उसका कार्य है उसे ना कर रहा हो, ठीक है, उल्टे सीधे काम कर रहा हो, उसका दिमाग ख़राब हो गया हो, सठिया गया हो, ठीक है। इसके अलावा वो मंत्रिमंडल की बात ना माने तो, अगर वह मंत्रिमंडल की बात नहीं मानता है तो उस पर महाभियोग लगाया जा सकता है। लेकिन संविधान में कहीं पे भी ऐसा नहीं लिखा हुआ है कि मंत्रिमंडल की बात ना माने तो उस पर महाभियोग लगाया जा सकता है, बल्कि इसके बजाय संविधान का अतिक्रमण करने पर, संविधान का अतिक्रमण कब होगा? जब संसद जो कानून बना रही है उसको नहीं मान रहा है राष्ट्रपति, तब सब, तब अतिक्रमण होगा संविधान का, ठीक है। तो यानी संविधान का अतिक्रमण करने पर उस पर महाभियोग लगाया जा सकता है, ठीक है। अगर हम नॉर्मली भाषा में जानें तो अगर उसमें महाभियोग तभी लगाया जा सकता है जब वो मंत्रिमंडल की बात ना माने, तब भी लगाया जा सकता है, ठीक है। इसके अलावा दूसरे देश के प्रभाव में, प्रभाव में, ठीक है, अगर वो किसी अन्य देश के प्रभाव में आ गया है तो भी उस पर महाभियोग लगाया जा सकता है, ठीक है। महाभियोग लगाने की प्रक्रिया जो है उसके बारे में हम जानते हैं कि महाभियोग की प्रक्रिया किस तरीके से लगाई जाती है। महाभियोग में क्या होता है दोस्तों कि ये है हमारा संसद, ठीक है, मान लो यह है Lok Sabha, यह है Rajya Sabha, ठीक है। ये जो प्रक्रिया का प्रारंभ है, प्रारंभ, ठीक है, ये एक चौथाई वोटों से शुरू किया जा सकता है कि भाई एक चौथाई लोग यानी 25% लोग जो हैं वो ये मानते हैं कि इस पे महाभियोग लगाना चाहिए, ठीक है। सिर्फ माना है, अभी शुरू किया है, शुरू करने की प्रक्रिया अभी चालू करी है, ठीक है। यह है हमारी संसद। अब इसमें क्या होता है कि अगर किसी भी सदन से, चाहे मान लीजिए Rajya Sabha में चालू हो गया या Lok Sabha में, कहीं पे भी चालू हो सकता है, ठीक है, एक बटे चार सदस्य अगर राजी हैं तो महाभियोग की प्रक्रिया चालू कर दी जाती है, ठीक है। इसको पारित करने के लिए, क्या करने के लिए, पारित करने के लिए दो बटे तीन बहुमत यानी छियासठ परसेंट वोटों की ज़रूरत होती है। अगर Lok Sabha में अगर जैसे मान लीजिए शुरुआत में Lok Sabha में प्रारंभ किया गया, ठीक है, तो दो बटे तीन वोटों से पारित करना पड़ेगा, ठीक है। और एक सदन में पारित करने के बाद चौदह दिन का समय मिलता है राष्ट्रपति को, ताकि वो दूसरे सदन में, ठीक है, वोट के लिए इस बीच राष्ट्रपति अपनी सफाई पेश करता है। मान लीजिए Rajya Sabha से कोई पारित हो गया प्रस्ताव, ठीक है, महाभियोग लगा दिया गया और पारित भी हो गया, ठीक है, दो तिहाई वोट में मिल गए छियासठ परसेंट। अब क्या हुआ कि वो प्रक्रिया जो है वो Lok Sabha में जाने वाली है, तो Lok Sabha में भेजने से पहले चौदह दिन पहले, कब? चौदह दिन पहले, ठीक है, चौदह दिन पहले ही बता दिया जाता है राष्ट्रपति को कि भाई हमने महाभियोग लगा दिया, हमारी ओर से पारित है, मान लीजिए Rajya Sabha से पारित है, तो राष्ट्रपति के पास सिर्फ Lok Sabha में समय मिलता है चौदह दिन का, ताकि वो Lok Sabha में अपनी सफाई पेश कर सके कि भाई जो Rajya Sabha है इसने मेरे साथ गलत किया है, मैंने ऐसा कोई भी काम नहीं किया जिसे आप मुझ पे महाभियोग लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है वो दूसरे सदन में अगर दो तिहाई से फिर भी पेश हो गया तो उसे राष्ट्रपति को उसके पद से हटा दिया जाता है। और अगर पास नहीं हो पाया, मान लीजिए बहुत लोगों का मन बदल गया, तो जो है वो, वो Lok Sabha जो है वो इसे पारित नहीं करेगी, दो तिहाई वोट मिलेंगे नहीं, तो फिर राष्ट्रपति पे महाभियोग नहीं लग पाएगा, ठीक है। इसमें जो है Lok Sabha Rajya Sabha हो गई, ठीक है, इसमें विधानसभा भाग नहीं लेते, ठीक है, और इसके अंदर एंग्लो इंडियन और मनोनीत सदस्य भाग लेते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा महाभियोग की प्रक्रिया। अब आर्टिकल बासठ को देखते हैं। आर्टिकल बासठ जो है वो हमारा एक अलग से ही है, ठीक है, जिसमें बोला गया है राष्ट्रपति के पद का रिक्त होना। बासठ, ठीक है, आर्टिकल बासठ में क्या है, राष्ट्रपति के पद का रिक्त होना। पद किन कारणों से रिक्त हो, रिक्त हो सकता है? या तो उसका कार्यकाल, कार्यकाल पूर्ण हो चुका हो, ठीक है, या राष्ट्रपति ने त्याग पत्र दे दिया हो, रिजाइन दे दिया हो, या राष्ट्रपति की मृत्यु हो गई हो, ठीक है, या राष्ट्रपति पे महाभियोग, महाभियोग लग चुका हो, या निर्वाचन अवैध हो, निर्वाचन अवैध हाँ तो दोस्तों ये सारे जो चीज़ें हैं वो राष्ट्रपति के पद के रिक्त होने के कारण हो सकती हैं। ठीक है, अगर मान लीजिए कार्यकाल अगर उसका पूर्ण हो गया हो तो छः महीने के अंदर उसका छः मंथ में दोबारा राष्ट्रपति के चुनाव का वो होना है, चुनाव होना है। ठीक है, मिनिमम छः अधिक से अधिक छः महीने के अंदर उसका निर्वाचन हो जाना चाहिए। ठीक है, अगर दूसरा निर्वाचित नहीं हुआ है तो जो पुराना वाला राष्ट्रपति है, ठीक है, वही इसकी जगह लेगा। ठीक है, यानी जो पुराना वाला राष्ट्रपति है वो तब तक अपने पद पर बैठा रहेगा जब तक नया राष्ट्रपति नहीं आ जाता। ठीक है, इसके अलावा अगर व्यक्ति ने त्याग पत्र दे दिया, राष्ट्रपति ने मृत्यु हो गई, महाभियोग लगा दिया, निर्वाचन अवैध हो गया, तो इसकी जगह पे कौन आता है? उपराष्ट्रपति आता है। उप राष्ट्रपति आता है। ठीक है, अब उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति जो है वो त्याग पत्र, अगर राष्ट्रपति ने त्याग पत्र दे दिया है, मृत्यु हो गई है राष्ट्रपति की, महाभियोग लग गया है, निर्वाचन अवैध हो गया, तो उपराष्ट्रपति आता है। अगर कार्यकाल पूर्ण हो चुका है राष्ट्रपति का तो राष्ट्रपति तब तक बना रहेगा जब तक कोई दूसरा निर्वाचित होकर उसकी गद्दी पे नहीं आ सकता। यानी राष्ट्रपति की सीट जो है वो कभी भी खाली नहीं होगी। ठीक है, तो दोस्तों राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में हम अगली वीडियो में चर्चा करेंगे कि राष्ट्रपति की कौन-कौन सी शक्तियां हैं। अभी इस वीडियो में हम राष्ट्रपति के पद की हमने बात कर ली, ठीक है, उसके शर्त की बात कर ली है, उसके चुनाव की बात कर ली है। ठीक है, इसके अलावा हमने इस पे महाभियोग की भी बात कर ली है। ठीक है, अब हम दोस्तों अगली वीडियो में हम राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में बताएंगे। और दोस्तों अगर आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।